Hare Krishna. एक कृष्ण कॉन्शियस फैमिली में एक स्त्री का क्या भूमिका होती है? एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है स्त्री का प्रसादम बनाना। आपने सुना होगा, ऐसा कहा जाता है कि जैसा अन्न वैसा मन। इसका अर्थ है हम जैसा फूड खाते हैं, खाना खाते हैं, उसका प्रभाव हमारे मन पर पड़ता है, हमारे कॉन्शियसनेस पर पड़ता है। इसलिए पुराने ज़माने में हमेशा धार्मिक बहू लाने पर भी पर ही जोर दिया गया था। ऐसा नहीं कि आ, कोई भी बहू ले आए। वो लोग चाहते थे कि अगर धार्मिक बहू होंगी तो मर्यादा में रहेंगी और उनकी सोच जो है पॉजिटिव होंगी और जिससे जो भी खाना वो पकाएगी उसका पॉजिटिव प्रभाव घर वालों पर भी पड़ेगा। जैसे कोई बहुत गुस्से में खाना पकाती है तो उससे उस खाने में गुस्सा ट्रांसफ़र होता है। एक्चुअली अग्नि के द्वारा कॉन्शियसनेस ज़्यादा ट्रांसफ़र होता है। जब हम आ, कोई भी वस्तु अग्नि में पकाते हैं तो उसका उस स्त्री का कॉन्शियसनेस उस वस्तु में घुस जाती है और फिर जो भी व्यक्ति उसको खाते हैं उनको भी उनका कॉन्शियसनेस का प्रभाव पड़ता है। इसीलिए एक स्त्री को खुद को पूरी तरह कृष्ण कॉन्शियस बनाना उनका पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जब वो भगवान के लिए भोग पकाती है और बाद में वो भगवान को भोग लगाती है और भगवान को भोग लगाने के बाद वो प्रसादम बनता है तो वो हमें भी कृष्ण भक्ति की ओर अग्रसर करते हैं। एक्चुअली एक बहुत अच्छी सेवा है जो एक स्त्री बहुत महत्वपूर्ण भूमिका घर में निभा सकती है वैरायटीज़ ऑफ प्रसादम बना के भगवान की प्रसन्नता के लिए। क्योंकि जब हम भगवान के लिए कोई भी कार्य करते हैं तो उसे भक्ति कहलाया जाता है। जस्ट फॉर एग्जांपल, अगर वो स्त्री को दिन में दो तीन घंटा किचन में भी लग गया तो उसको भी भक्ति में ही इंक्लूड किया जाएगा, क्योंकि वो जो भोग बना रही है वो भगवान कृष्ण के लिए बना रही है। इसीलिए हर माता को इस पर ध्यान देना चाहिए कि वो लोग पूर्णतया कृष्ण कॉन्शियस होकर ही भोग तैयार करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट है, जिस समय वो भोग बनाएं उस समय उनको राधा रानी का भी स्मरण होना चाहिए कि मैं कृष्ण के लिए प्रसादम बना नहीं सकती डायरेक्ट, लेकिन मैं राधा रानी को मदद कर सकती हूँ, हेल्प कर सकती हूँ। तो एक्चुअली श्री कृष्ण के लिए श्रीमती राधा रानी प्रसादम भोग बना रही है और मैं उनका मदद कर रही हूँ।
राधा रानी के हाथ का भोग बनाया हुआ ही यशोदा मैया कृष्ण को भोग लगाना चाहती थी और कई बार वो राधा रानी को अपने घर में बुलाती थी ताकि वो कृष्ण के लिए भोग बनाए, क्योंकि ऐसा आशीर्वाद राधा रानी को प्राप्त था कि जो भी उनके हाथ का बनाया हुआ भोग या खाना खाएंगे वो कभी भी बूढ़े नहीं होंगे और लॉन्ग लाइफ तक जिएंगे, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो इस तरह से अगर एक स्त्री पूरी तरह कृष्ण कॉन्शियस होकर भोग बनाती है, उस समय वो Hare Krishna महामंत्र का जप कर करके मन में भोग बना सकती है, कृष्ण का स्मरण बन करके कि कृष्ण किस तरह से खाएंगे, या Lecture सुन सुन के बना सकती है, तो वो दो तीन घंटा भी भगवान भक्ति में ही इंक्लूड करते हैं। तो प्रसादम बनाना एक स्त्री का एक घर में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि हम देखते हैं कि जो भी व्यक्ति कमाते भी हैं तो किस लिए कमाते हैं? खाने के लिए, अच्छा खाने के लिए, अच्छी तरह से रहने के लिए। तो इसीलिए अगर हम कुछ खाना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट है कि हम भगवान कृष्ण का प्रसादम खाएं, और वो भी एक ऐसे व्यक्ति का बनाया हुआ जो भगवान कृष्ण की भक्ति में पूरी तरह से रत है। तो I think कि ये एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका स्त्री को निभाना चाहिए और इस तरह से भगवान भी, कृष्ण भी हमारे ऊपर प्रसन्न होते हैं जब हम प्रसन्नतापूर्वक उनके लिए कुकिंग करके उनके भक्तों को खिलाते हैं। और अगर कोई ऐसा फैमिली भी है कि ऐसे फैमिली में कृष्ण कॉन्शियस स्त्री चली जाती है जो भक्त नहीं है वो फैमिली, तो भी सिर्फ प्रसादम, प्योरली जो प्रसादम खिला के वो उन लोगों का भी भक्ति उन्मुखी पुण्य बढ़ा सकती है। और ऐसा देखा जाता है जब एक भक्त माता जी पूर्णतः कृष्ण कॉन्शियस होकर भोग बनाती है, प्रसादम खिलाती है अपने परिवार को, जो अभक्त भी हो लेकिन धीरे-धीरे उनका कृष्ण के प्रति भक्ति हृदय में जागृत हो ही जाती है। Hare Krishna.